आज जिस हॉलीवुड मूवी की हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है अमेरिकन साइको। ये मूवी साल 2000 में रिलीज हुई थी। ये मूवी एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर है और ये मूवी एक अमेरिकन साइको नामक नॉवल पर बेस्ड है। मूवी की शुरुआत होती है उन्नीस सौ सत्तासी के न्यूयॉर्क में, जहां एक रेस्टोरेंट में कुछ दोस्त बैठकर बात कर रहे होते हैं। इन लोगों में से एक है न्यूयॉर्क का जाना माना investment banker Patrick Bateman. Patrick एक अमीर इंसान होता है और वो अपनी लाइफ पूरी तरह से एंजॉय करने में यकीन रखता है और उसे महंगी गाड़ियों का, फैंसी रेस्टोरेंट का, सोने चांदी का बहुत शौक होता है। लेकिन इसकी लाइफ में कुछ ज़्यादा लोग नहीं होते, बस उसकी एक गर्लफ्रेंड एवलिन और ऑफिस के कुछ दोस्त। यही होती है पैट्रिक की जिंदगी। पैट्रिक अपने पैसों का शो ऑफ करने का एक भी मौका नहीं छोड़ता है। यहाँ रेस्टोरेंट में बैठे हुए भी वो अपने दोस्तों को यही बता रहा होता है कि कैसे उसे महंगे डिजाइनर सूट, महंगी गाड़ियाँ और दूसरी महंगी चीज़ों का शौक है और वो इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल अपनी डेली लाइफ में करता है। बातों ही बातों में पॉल का जिक्र होता है, जिसे एक बड़े आदमी का काम करने का मौका मिला है और यही वजह है कि पैट्रिक और उसके दोस्त इस चीज़ से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। रेस्टोरेंट में बातें करने के बाद पैट्रिक और उसके दोस्त एक क्लब जाते हैं और जब पैट्रिक वहां ड्रिंक लेने जाता है तो वहां खड़ी वेट्रेस उसे बताती है कि वो इस क्लब में सिर्फ कैश में पेमेंट लेते हैं। पैट्रिक जेब से कुछ पैसे निकालकर उस वेट्रेस को दे देता है और अपनी ड्रिंक उससे ले लेता है। जैसे ही वो वेट्रेस पीछे घूमती है तो पैट्रिक उससे कहता है कि वो उसके खून से खेलना चाहता है, लेकिन क्लब में काफी शोर होने के कारण वो वेट्रेस पैट्रिक की बात नहीं सुन पाती। इसके बाद एक दिन पैट्रिक और उसकी गर्लफ्रेंड एवलिन गाड़ी में बैठकर पैट्रिक के दोस्तों से मिलने जा रहे होते हैं। तभी एवलिन पैट्रिक से शादी की बात करती है, जिस पर पैट्रिक कहता है कि उसके पास शादी के लिए अभी वक्त नहीं है क्योंकि वो अपने काम में बहुत ज़्यादा बिजी है और उसकी बात को टाल देता है। पैट्रिक और उसकी गर्लफ्रेंड रेस्टोरेंट में पहुंचते हैं। इसी बीच ये पता चलता है कि पैट्रिक का अफेयर उसी की बेस्ट फ्रेंड कोर्टनी से चल रहा है और इस बारे में एवलिन को कोई खबर नहीं है। रेस्टोरेंट से घर जाते वक्त रास्ते में पैट्रिक को एक औरत खड़ी हुई दिखती है। पैट्रिक उसे देखकर स्माइल करता है। कहानी आगे बढ़ती है। जब पैट्रिक एक लॉन्ड्री में अपनी सफ़ेद चादर को वॉश करवाने के लिए लेकर आया होता है, लेकिन लॉन्ड्री वाले उस चादर को धोने से मना कर देते हैं क्योंकि उस चादर पर लाल रंग का एक बड़ा सा स्टेन होता है। लॉन्ड्री वालों को ऐसा लगता है कि ये दाग खून का है, लेकिन पैट्रिक उसे कहता है कि उसके हाथ से चादर पर जूस गिर गया था और ये दाग उसी जूस का है। लॉन्ड्री वाले फिर भी उस चादर को वॉश करने से मना कर देते हैं। पैट्रिक को गुस्सा आ जाता है और वो लॉन्ड्री करने वाली औरत को धमकाने लगता है। तभी वहां कोर्टनी आ जाती है। पैट्रिक कोर्टनी को देखकर पहले तो बहुत हैरान होता है, फिर वो उससे अपनी चादर वॉश करवाने के लिए कहता है, इसके बाद पैट्रिक घर जाकर कोर्टनी को फोन करता है और उसके साथ लंच पर चलने को कहता है, लेकिन कोर्टनी उसे मना कर देती है। लेकिन जब पैट्रिक एक महंगे रेस्टोरेंट का नाम लेता है तो वो झट से मान जाती है। अगले दिन पैट्रिक ऑफिस में पॉल से मिलता है, जो पैट्रिक को अपना विजिटिंग कार्ड देता है। दरअसल पॉल पैट्रिक को गलती से अपना क्लाइंट समझ बैठा होता है, पर पैट्रिक उसकी ये गलतफहमी दूर नहीं करता और उससे क्लाइंट बनकर ही बात करता है। पॉल सबको ये भी बताता है कि वो रात को एक महंगे रेस्टोरेंट में खाना खाने जाने वाला है। ये सुनकर वहां बैठे सभी लोगों के चेहरे जलन के मारे उतर जाते हैं। रात को ऑफिस से घर जाते समय पैट्रिक को रास्ते में एक भिखारी दिखाई देता है। वो उस इंसान को बहुत बेरहमी से मार डालता है। ये सब पैट्रिक पॉल पर अपने गुस्से को बाहर निकालने के लिए कर रहा होता है। दूसरे दिन जब पैट्रिक स्पा जाता है तो वो अपने आप से कहता है कि वो भी बाकी लोगों की तरह एक आम इंसान ही है, लेकिन उसके अंदर की जलन और उसका लालच उसे बाकी इंसानों के जैसा नहीं रहने देता। उसकी लोगों को मारने की चाहत दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है, जिसका कारण वो खुद नहीं जानता। पैट्रिक पॉल को ट्रिक करके डिनर पर ले जाता है और वहां पर उसे बहुत शराब पिलाने के बाद उसे अपने अपार्टमेंट में ले जाता है। वहां पैट्रिक अपना फेवरेट सॉन्ग लगाता है। अचानक से वो पॉल पर हमला कर देता है और उसे एक कुल्हाड़ी से मार डालता है। इसके बाद वो उसकी लाश को ठिकाने लगा देता है। एक दिन पैट्रिक अपने अपार्टमेंट में दो प्रोस्टिट्यूट्स को बुलाता है और उनके साथ काफी टाइम स्पेंड करता है। कुछ देर के बाद पैट्रिक अपनी अलमारी के ड्रॉर से कुछ इंस्ट्रूमेंट्स निकालता है और उन इंस्ट्रूमेंट से प्रोस्टिट्यूट को हर्ट करने लगता है। पैट्रिक की इस हरकत से वो बहुत परेशान हो जाती हैं और वहां से चली जाती हैं। ठीक ऐसे ही एक दिन पैट्रिक अपनी सेक्रेटरी को डिनर पर इनवाइट करता है। जब उसकी सेक्रेटरी उसके घर में सोफे पर बैठी होती है, पैट्रिक पीछे से उस पर हमला करने ही वाला होता है कि तभी एवलिन का वॉइस मेल आ जाता है और पैट्रिक अपनी सेक्रेटरी को मारने का इरादा बदल देता है। अब जब पॉल की मौत हो चुकी होती है तो उसका घर खाली होता है। पैट्रिक ये बात जानता था और इसलिए वो एक बार फिर से दो प्रोस्टिट्यूट्स को पॉल के घर पर बुलाता है। वो इन दोनों के साथ टाइम स्पेंड करने के बहाने इनमें से एक लड़की को मार डालता है और जब दूसरी लड़की ऐसा होते हुए देखती है तो वो वहां से भागने की कोशिश करती है। भागते वक्त हॉलवेज में उसको बहुत सारी लड़कियों की डेड बॉडीज लटकी हुई मिलती हैं। वो बहुत डर जाती है और वो और तेज भागने लगती है।
पैट्रिक भी हड़बड़ा जाता है और बिना कपड़ों के ही उसका पीछा करने लगता है। अंत में पैट्रिक उस लड़की के ऊपर चेन सॉ फेंक देता है, जिससे उस लड़की की भी मौत हो जाती है। कहानी आगे बढ़ती है और पैट्रिक एक एटीएम में जाता है, जहां पर उसे एक बिल्ली दिखाई देती है। जैसे ही पैट्रिक एटीएम से पैसे निकालने की कोशिश करता है, उसे एटीएम की स्क्रीन पर एक मैसेज नजर आता है, जिसमें लिखा हुआ होता है, फीड मी अ कैट। ये मैसेज देखते ही पैट्रिक उस बिल्ली को मारने लगता है, लेकिन तभी वहां पर एक बूढ़ी औरत आ जाती है और पैट्रिक को ऐसा करने से रोकती है। पैट्रिक को उस बूढ़ी औरत पर बहुत गुस्सा आता है और वो उस औरत पर गोली चला देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। इस हादसे के बाद कुछ पुलिस उसके पीछे लग जाती है, लेकिन पैट्रिक उन पुलिस वालों को भी मार देता है। ऐसा करने के कुछ समय बाद पैट्रिक को एहसास होता है कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दी है और अब उसके पास बचने का कोई रास्ता नहीं है। तो पैट्रिक अपने लॉयर को फोन करता है और सारी बात बताने लगता है, लेकिन लॉयर फोन पर अवेलेबल नहीं होता और इसकी सारी बातें लॉयर के वॉइस मेल में चली जाती हैं। इसी बीच पैट्रिक को एक डिटेक्टिव मिलता है जो कि पॉल के घर वालों ने उसकी तलाश करने के लिए रखा हुआ होता है। वो पैट्रिक से पॉल के गायब होने के बारे में बात करता है और बताता है कि उसे ऐसी खबर मिली है कि पॉल लंदन में है, क्योंकि उसके किसी आदमी ने पॉल को लंदन में कुछ दिन पहले ही देखा था। ये सुनने के बाद पैट्रिक के चेहरे का रंग उड़ जाता है और उसे विश्वास नहीं होता कि जब उसने पॉल को अपने हाथों से मारा है तो वो जिंदा कैसे हो सकता है और लंदन कैसे जा सकता है। वो परेशान हो जाता है। दूसरी तरफ पैट्रिक की सेक्रेटरी जब उसके ऑफिस टेबल के ड्रॉअर में एक फाइल ढूंढ रही होती है तो उसे पैट्रिक की एक डायरी मिलती है। इस डायरी में पैट्रिक ने बहुत सारे मर्डर्स की, अटैक की और टॉर्चर की ड्राइंग्स बनाकर रखी होती हैं। ये सब उन लोगों की ड्राइंग्स होती हैं जिनका मर्डर पैट्रिक ने किया होता है। पैट्रिक अपने लॉयर से मिलता है और उससे वॉइस मेल के बारे में पूछता है जो पैट्रिक ने उसे भेजी थी, और उससे कहता है कि उसने पिछले कुछ समय से बहुत सारे मासूम लोगों को मारा है और पॉल भी उनमें से एक है। ये सुनकर पैट्रिक का लॉयर उस पर हंसने लगता है और कहता है कि पैट्रिक उसके साथ अच्छा मजाक कर रहा है क्योंकि उसने खुद कुछ दिन पहले पॉल के साथ डिनर किया था। पैट्रिक ये सब सुनकर और भी शौक हो जाता है, उसे कुछ समझ नहीं आता और वो एक गहरी सोच में डूब जाता है और यहाँ इस मूवी का अंत हो जाता है।
इस कहानी का पूरा कंक्लूजन यही था कि पैट्रिक असलियत में किसी का भी मर्डर नहीं करता था और उसने अपने दिमाग में एक अलग ही दुनिया बना ली थी जिसमें वो लोगों को मारता था ताकि उसे ऐसा करके सुकून मिले। लेकिन ये दुनिया पूरी तरह से पैट्रिक की कल्पना से बनी हुई थी। इसमें किसी भी चीज में कोई सच्चाई नहीं होती। इससे ये भी पता चलता है कि पैट्रिक एक दिमागी मरीज था जिसको डॉक्टर की हेल्प की जरूरत थी। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में बताएं कि आप नेक्स्ट कौन सी मूवी का एक्सप्लेनेशन देखना चाहेंगे। Thank you for watching.